हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चाइनल एस्टेक में और पिछले कुछ मन्त से आपने चैट जीपीटी, ओपन एयाई, जेनरेटिव एयाई जैसे वर्ड्स काफी बार सुने होंगे तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आखिर में ये चैट जीपीटी, ओपन एयाई या जेनरेटिव एयाई क्या है ये कैसे काम करता है, इसके अडवांटेज और डिसअडवांटेज क्या है तो शुरू करते हैं आज के टॉपिक को जिसका नाम है चैट जीपीटी चैट जीपीटी एक ऐसा पावरफुल टूल है जो आर्टिफिशल इंटिलिजन्स टेकनोलोजी पे काम करता है ये हला कि एक दो मैंने पहले ही लाँच हुआ है और ये अभी भी एक R&D परपस या प्रोटोटाइप डेवलोप्मेंट फेज में है लेकिन फिर भी सिर्फ पाँच दिनों में मिलियंस ओफ यूजर ने इसे यूज़ किया है चैट जीपीटी एक जादू की छड़ी की तरहा ये एक Artificial Intelligence टेकनोलोजी का आज तक का सबसे प्रगत और बैतरिन रूप है एक फिर्फ टेकनोलोजी है और अभी हम इससे कुछ घंटों का काम कुछ सेकंदों में ही कर पा रहे है तो बात करते है चैट जीपीटी जिसने डिजिटल सिस्टिम को पूरा हिला कर रख दिया है चैट जीपीटी ये ओपन याई कमपनी का एक सॉप्ट्वेर प्रोड़क्ट है और जैसे कि आप जानते हो कि ओपन याई ये इलॉन मस्क और सैन अल्टमन इनों ने 2015 में स्टार्ट हुई कमपनी है और आप ओपन ये आई के बारे में अगर जानना चाते हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरे दिये हुए लिंक पे क्लिक करें ओपन याई कमपनी ने कुछ महिनों पहले चैट जीपीटी का अडवांस आर्टिफिशल इंटिलिजन्स टूल मार्केट में लांच कर दिया हाला कि ये थर्ड वर्जन आफ चैट जीपीटी है और ये अभी भी प्रोटोटाइप डेवलोपमेंट या आरेंडी फेज में है और अभी कुछ सिदार करने बाकी है लेकिन इसकी लोग प्रियता में कुछ भी कमी नहीं आई है सिफ पाच दिनों में दस लाक यूजर तक ये पोच चुके है जैसे कि आप जानते है चैट जीपीटी दो वर्ड से बना है चैट प्लस जीपीटी चैट चैट का मतलब है कम्यूनिकेशन मैंने बातचीत और जीपीटी जी का मतलब है जनरेटिव कुछ तो नया जनरेट करने का पी का मतलब है पी ट्रेंड पी ट्रेंड यानि इसको अल्रेड़ी यूमन्स द्वारा ट्रेंड किया हुआ टूल और टी का मतलब है ट्रांसफॉर्मर ट्रांसफॉर्मर मतलब बदलने वाला अभी फिलाल chat GPT हमें only text format में data generate करके दे रहा है लेकिन आने वाले कुछ दिनों में chat GPT हमें जो data या information प्रोवाइड करेगा वो शायद videos या images format में भी हो सकती है अभी आप कहोगे कि हमारे questions का answer तो Google भी दे सकता है लेकिन वैसा नहीं है Google में आपको जस्पूचे हुए सवाल या questions से related links मिलती है और हमें किसी भी links पर click करके answer find out करना पड़ता है और दूसरी तरफ chat GPT solve this problem आपको shift question type करना है और generate बटन दबाने के बाद जैसे कोई smart वेक्ती answer देता है या explain करता है same answer हमें type करके chat GPT देता है chat GPT यह tool musician की तरह है जिसके पास बहुत से instruments हैं और इने कैसे बजाना है उसे पता है और उनीक की वज़से वो हर वक्त कोई न कोई नई tune या नया संगीत प्रोड्यूस करता है chat GPT के पास बहुत से सारे डेटा सेट से और हर बार chat GPT इनी डेटा सेट का यूज करके हर बार कोई न कोई नया answer आपके सामने text format में show करता है chat GPT यूज करके आप blog लिख सकते हो email लिख सकते हो website के लिए content लिख सकते हो आपको आप आयो डेटा बना सकते हो आप एक कवीता लिख सकते हो और तो और आप चाहिए तो किसी program के लिए code भी लिखवा सकते हो किसी भी question का answer आप इससे लिखवा सकते हो और वो भी एक simple task से just question पूछो और जो चाहिए उसका answer पाईए अब हम देखेंगे कि chat GPT को use कैसे करते है उस सबसे पहले chat GPT search in the google.com click on the first link आपको इस तरह का कुछ interface दिखाई देगा click on try chat GPT and login first login करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा जहाँ पे कुछ examples, capabilities और limitations दिए हुए हैं जैसे कि examples में दिया हुआ है कि explain quantum computing in a very simple terms any creative ideas for a 10 years old birthday how to make http request in javascript एट्सेटर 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 यह आपको सिर्फ आंसर ही नहीं बलकि आपके साथ यह communicate भी कर सकता है अगर आप चाहिए तो answer में कुछ changes चाहिए तो भी आप करवा सकते हो और कुछ अगर inappropriate detail चाहिए या कुछ answer चाहिए तो chat GPT decline भी कर सकता है और जैसे कि chat GPT का यह एक prototype development phase वाला version है तो यह final नहीं है तो इसमें क्या है कि कुछ limitations है जो यहाँ पर mention है जैसे कि यह कभी कभी गलत answer भी दे सकता है 2021 के बाद के events के लिए यह trend किया हुआ है या कभी कभी यह danger खतना सुचना भी दे सकता है So let's start और देखते हैं कि अभी यह chat GPT काम कैसे करता है यहाँ पर नीचे एक text bar दिया हुआ है जहाँ पर आप जो चाहिए वो questions चैट GPT से पूछ सकते हो चैट GPT को जानने का सबसे अच्छा तरीका है अब चैट GPT से पूछेंगे कि वो क्या है तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ what is chat GPT और यह enter बटन दबा दिया और आप देख रहे हो chat GPT ने लिखना start कर दिया है वो mention कर रहा है यहाँ पर चैट GPT ने अपने परपस भी बताया है तो जनरेट यूमन लाइक रेस्पॉंस तो वेरियस क्वेस्टन्स आस्क बाई यूजर्स होमवर्क में हेल्प कर सकता है एडवाइस दे सकता है और और मेनी मोर लेकिन एक ही है that chat GPT don't have emotions because यह खली एक computer ही है लेकिन chat GPT try करेगा कि help poor और accurate response दे अगर आपको यह answer अच्छा लगा तो ठीक है otherwise यहाँ पर एक regenerate response का भी option दिया हुआ है जैसे ही आप regenerate response के उपर click करोगे chat GPT आपको अलग तरीके से answer दे देगा अगर आपको एक leave application का email लिखने का आपके boss को तो यह भी काम आपका chat GPT कुछ second हो में कर देगा जस आपको यह text bar में just mention करना है write a letter to a boss for leave application due to illness और जस एक enter बटन दबा दीजिए और आप देख सकते हो कि chat GPT ने अपना text start कर दिए है चलिए अब हम chat GPT से हमारे इंडिया के historical person के बारे में जानकारी पूछते और देखते हैं कि chat GPT इसका answer सही तरीके से दे पाता है या नहीं इसलिए मैं यहाँ से chat GPT से पूछता हूँ कि summarize the history of शत्रपती शिवाजी माराज और यह enter button दबा देता हूँ और enter button दबाने के बाद आप देख रहे हैं कि chat GPT ने अपना काम शुरू किया है और just wait यह अभी इसमें क्या होता है कि आपने जैसे जैसे question पूछोगे वैसे वह एक एक नीचे नीचे जो पहला question रहेगा वो सबसे उपर रहेगा first in first out की तरह तो यह और नीचे आप मैं अभी scroll down कर रहा हूँ और आप देख रहे हैं कि पूरा का पूरा history श्वात्रपति श्वाजी महरांच के पूरा का पूरा history आ चुका है और आप check कर सकते हो एक बार read कर सकते हो और read करने के बाद अगर आपको यह content अच्छा लगा है तो यहाँ पे like और dislike का button दिया हुआ है यह तो like बटन दबा सकते है यह आपसे एक feedback पूछेगा देना चाहते ही तो it's okay otherwise आगे process कर सकते है जैसे ही आप यह new chat का button दबाएंगे आप फिर से original page पे आ जाएंगे अभी हम software related question chat GPT से पूछते है write a html code for a page with three columns और यह enter बटन दबा दिया और आप देख रहे हो कि chat GPT ने answer लिखना start कर दिया है एक coding के format में यह actually मुझे भी इतना coding आता नहीं है लेकिन इससे मुझे अभी लगते है कि सीखनी की ज़रुत नहीं है directly मुझे chat GPT answer दे देगा इतना ही नहीं बलकि अभी यह code इन्होंने लिखा हुआ है chat GPT ने इसको आप अगर उपर देखोगे तो आप इसको copy भी कर सकते हो एक मिनिटा मैं इसको उपर लेके जा रहा हूँ वेट यह आ गया उपर हम और यहाँ से यहाँ पर copy code करके है यहाँ से आप उसको copy भी कर सकते है यह मैंने copy केर दिया तो इससे यह साभित होता है कि code लिखना आना ज़रूरी नहीं है बलकि आपको chat GPT से question पूछना आना चाहिए अभी हम chat GPT से एक अनो का question पूछते कि जैसे मैं अभी चाहता हूँ कि write a motivational poem in Hindi तो और यह मैंने यहाँ पर text box में mention कर दिया और एंटर बटन दबा दिया अभी आप देख रहे हो chat GPT थोड़ा वक्त ले रहा है वो इसलिए ले रहा है क्योंकि at a time बहुत सारी users इसे use कर रहे है और इसको यह थोड़ा Hindi में language यह करने के लिए कर रहे है और देखो यह start कर दे इसने जीत का जशन थकान से तुम ना घबराओ याद रखो जीत का जशन है आगे हमारा मैंने भी नहीं सोचा था कि यह इतना अच्छा लिख पाएगा जीत का जशन होगा आज औरे औरे good good मैं तो अभी आइंदा से यही यूज करूंगा यह लिखती ही जा रहा है थकान से तुम ना घबराओ बहुत बढ़िया और मैं इतना sure हूँ कि यह जो इसने generate किया है content यह आज तक किसी ने use नहीं किया हुआ यह first time ready है अगर आप चाते हो इसे use करना तो okay otherwise आप फिर से इसे regenerate कर सकते हो तो अभी में भी आपके जैसे यह यह आप पे यह चैट जीपीटी काई सीक रहा हूं मैंने इससे बहुत सारे questions पूछे है और इसने near about मुझे सभी questions का answer दे दिया है मैं खुद शौक में हो कि मैं इससे क्या पूछू कि जिसका यह answer ना दे पाए तो यह जैसे future के कुछ questions है उसके answer नहीं दे पा रहा है और कुछ आपका personal related रहेंगे वह answer नहीं है otherwise इसके पास each and every question का answer है जबकि यह अभी एक R&D या predictive prototype development page में है तो जैसे कि मैंने अभी इससे पूछा था कि earth will destroy on which date तो इसका answer इसके पास है नहीं है लेकिन मैंने अभी इससे पूछा कि वही जो आतरा फ्रामा है ना तो इसके पास इसका पूरा history का data available है मैंने इससे पूछा था कि मेरी birth date क्या है तो उसका इसके पास answer नहीं है क्योंकि वह एक artificial intelligence है और personal information उसके पास है नहीं है लेकिन उसने वह भी बता है कि मुझे मेरी birth date कहा से पता लगेगी मैंने कुछ दोस्तों के नाम प switch के लिए लिखा था कि on off करने के लिए तो उसने वह program भी पूरा पूरा लिख दिया अप्टर मैंने उससे पूछा था future of India तो वह भी प्रेडिक नहीं करता है मतलब यह future प्रेडिक नहीं कर पा रहा है लेकिन जितना mathematics related automation related programs या जो भी questions है उसके answer इसके पास है तो यह मेरे को लगता है आज तक खा मेरे मेरे लिए तो यह बहुत powerful tool है क्योंकि मुझे programming नहीं आत जाएगा जैसा कि आप जान रहे हो कि यह chat GPT version जो हो final version नहीं है अभी prototype version है तो इसके कुछ answers जो है वह incorrect हो सकते हैं दूसरा कि बहुत जोनों को डर है कि artificial intelligence की वज़े से या फिर chat GPT की वज़े से लोगों के job जा सकते है लेकिन वैसा कुछ है नहीं है job जाएंगे नहीं बलकि नए type के jobs आ जाएंगे market में जैसे कि लोगों को लगता था कि ATM या computers की वज़े से बहुत सारे लोगों के job जाएंगे लेकिन job जाएंगे नहीं कुछ अलग types के jobs जो अभी आप regular basis पे कर रहे हो उसके कुछ अलग versions के job आ जाएंगे क्योंकि यह जो chat GPT है वो एक machine है उसको चला आने वाला इंसान ही है तो job जाएंगे नहीं और इंसान को खाली question पूछना आना चाहिए क्योंकि इंसान question पूछ सकता है machine question पूछ नहीं सकती वो केवल answer ही दे सकती है और बहुत सारे answers यह humans ज्वारा ही machines में feed किये हुए है हाला कि अभी यह जो chat GPT का version है वो free है free to use है लेकि इसके लिए कुछ न कुछ charge apply करेगा आशा करता हूँ कि आपको मेरा यह video पसंद आया रहेगा और आपको थोड़ा बहुत तो chat GPT के बारे में यह क्या है कैसे काम करता है इसका feature advantage disadvantage आपको पता लगा रहेगा तो आप इस video को like share और subscribe जरूर कीजिए कि जिससे की मेरे आनी वा आपको पता है